वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आइए अब हम पौष मास का आगे का महात्म्य सुनते हैं। इस अध्याय में हम इस अध्याय में हम सूर्य कवच को हिंदी में सुनेंगे, साथ ही सूर्य चालीसा को हिंदी में पूरा भावार्थ के साथ सुनेंगे। ओम अस्य श्री सूर्य कवचस्य ब्रह्मा ऋषि अनुष्टम छंद श्री सूर्य देवता आरोग्य च विजय प्रातर्थ अहम पुत्रो श्री पोत्रो श्री गोत्रे जन्मो श्री सूर्य कवच पाठे विनियोग। अपने शुद्ध दाएं हाथ में आचमनी में जल भरकर बाएं हाथ से दाएं भुजा को स्पर्श करते हुए विनियोग करें। इस श्री सूर्य कवच के ऋषि ब्रह्मा है, छंद अनुष्टुप है एवं श्री सूर्य देवता हैं। आरोग्य एवं विजय की प्राप्ति हेतु मैं पुत्र श्री पौत्र श्री गोत्र में जन्मा हुआ श्री सूर्य कवच के पाठ को नियोजित करता हूँ। ऐसा कहकर आचमनी के जल को हाथ को सीधा अर्थात ऊपर की ओर रखते हुए तीन बार थोड़ा थोड़ा पृथ्वी पर छोड़ दें और उसके बाद सूर्य कवच को अपने अभिष्ट अंगों को स्पर्श करते हुए जाप करें। सूर्य कवच। श्री सूर्य ध्यानम, श्री सूर्य प्रणामम, जपा कुसुम संकाक्ष काश्यपयम महाद्युतिम ध्वांतारी सर्व पापाग्र प्रणोतोस्म दिवाकरम। याज्ञवल्क्य जी कहते हैं कि हे मुनिश्रेष्ठ, सूर्य के शुभ कवच को तुम ध्यान से सुनो, जो शरीर को आरोग्य देने वाला, संपूर्ण दिव्य और सौभाग्य को देने वाला है। दैदीयमानम मुकुटम स्फुरमनकर कुंडलम त्वात्वा सहस्त्र किरणम स्त्रोते मेत दुदिये रेत। चमकते हुए मुकुट वाले, डोलते हुए मकराकृत कुंडल वाले हजारों किरण सूर्य को ध्यान करके यह स्रोत प्रारंभ करें। शिरो में भास्कर पातु ललाटे में मित ददूती, नेत्रे दिनमणि पातु श्रवणे वास्वरेश्वर। मेरे सिर की रक्षा भास्कर करे, अपरिमित कांति वाले ललाट की रक्षा करे, आंखों की रक्षा दिनमणि करे, कान की रक्षा दिन के ईश्वर करे। घ्राण धर्म घृणी पातु वदन वेद वाहन, जिह्वा में मानद पातु कंठ में सुरवंदित। मेरे नाक की रक्षा धर्म ग्रहणी, मुख की रक्षा देव वंदित, जिह्वा की रक्षा मानद और कंठ की रक्षा देव वंदित करे। स्कंदो भास्करम पातु वक्ष पातु जनप्रिय, पातु पादो द्वादशात्मा सर्वांग संकलेश्वर।
जो अपने स्कंद से प्रकाशित होते हैं एवं सूर्य मेरे स्कंद की रक्षा करे। जो अपने वक्ष से लोगों को प्रिय होते हैं वह सूर्य मेरी छाती को सुरक्षित रखे। जो अपने द्वादश अर्थात दो भुजाओं में विश्व में व्याप्त होते हैं वह सूर्य मेरे पांवों की रक्षा करे। जो सर्वत्र संपूर्ण विश्व के ईश्वर हैं वह सूर्य भगवान मुझे संपूर्ण शरीर में सुरक्षित रखें। सूर्यशात्मक स्त्रोत लिखित्वा भुजपत्र के ददाति य करे तस्य वशगा सर्व सिद्धिये। सूर्य रक्षात्मक स्त्रोत को भोजपत्र में लिखकर जो हाथ में धारण करता है तो उसे समस्त सिद्धियां सुलभ हो जाती है। सुश्रतो यो जपेस सम्यक यो धीते स्वस्थ मानस सरोग मुक्तो दीर्घायु सुख पुष्टि च विदंती। स्नान आदि करके जो स्वस्थ चित्त से सूर्य कवच का पाठ करता है वह रोग से मुक्त हो जाता है, दीर्घायु होता है, सुख तथा यश को प्राप्त करता है। सभी ग्रहों में सबसे ऊंचा पद सूर्यदेव भगवान का है। समस्त ग्रहों के ऊपर अपना आधिपत्य रखने वाले हैं, जो कि ग्रहों के कारकत्व के रूप में आत्मा के कारक माने गए हैं। इसलिए समस्त तरह के विकारों को समाप्त करने के लिए सूर्यदेव की आराधना करनी चाहिए, क्योंकि जब आत्मा में किसी तरह के बुरे विकार नहीं जागृत होते हैं तब तक कोई भी अपना कार्य एवं जीवन को सही दिशा में चला सकता है। जब आत्मा में विकृति आ जाती है तब किसी भी तरह से राहत नहीं मिलती। सूर्य ग्रह को व्यवसाय एवं नौकरी का कारक माना गया है। जिस किसी के व्यवसाय और नौकरी में परेशानी आ रही हो तो उसे सूर्य कवच स्रोत का पाठ सुनना और बोलना चाहिए। सूर्य कवच का पाठ कैसे करें? सूर्य कवच में भगवान भास्कर की अनंत रश्मियों की तरह अन्य अनंत शक्तियां निहित है। पृथ्वी पर जीवन का कारण सूर्य देव है, जिनसे सभी प्राणियों को ऊर्जा प्राप्त होती है। सभी नवग्रहों में सूर्य ग्रह सबसे प्रमुख है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार समस्त ग्रहों के राजा का स्थान सूर्य देव है। सूर्य कवच का पाठ उन्हीं भगवान भास्कर को प्रसन्न करने के लिए किया जाता है। पंचदेवों में से एक भगवान आदित्य का पूजन विश्व की सभी प्राचीन संस्कृतियों में प्रचलित है। यदि कुंडली में अच्छे स्थान पर है तो वह तेजस्विता आत्मशक्ति प्रदान करते हैं। यदि वह अच्छा फल न दे तो जीवन में अनेक प्रकार की बाधाएं आ जाती है। सूर्य कवच का प्रतिदिन तीन बार पाठ सूर्यदेव की शांति का अति उत्तम उपाय है।
सूर्य कवच के फायदे। एक पौराणिक कथा के अनुसार जो भगवान सूर्य की महिमा को गाता है, उन्हें स्तुति करता है, सूर्य कवच को संपूर्ण भक्ति और श्रद्धा के साथ पढ़ता है, उसके ऊपर सूर्य भगवान की कृपा बरसने लग जाती है। उनके आशीर्वाद से उसे सुरक्षा, समृद्धि, स्वास्थ्य और सफलता प्राप्त होती है। सूर्य कवच के श्लोक मंत्र विविध पुराणों और धर्म ग्रंथों में लिखे गए हैं। सूर्य कवच संस्कृत भाषा में भी है। विशेष उच्चारण की जरूरत है। सूर्य कवच को प्रतिदिन नियमित रूप से पाठ करने से भगवान सूर्य की कृपा बरसती है, सभी सिद्धियां सुलभ हो जाती है। जीवन में वह व्यक्ति सभी सिद्धियों को प्राप्त कर लेता है। सूर्य कवच स्रोत एक तरह से जीवन की रक्षा करने वाला होता है, इसीलिए इसके नियमित वाचन करने से फायदा जरूर मिलता है। जिस किसी को किसी भी तरह की कोई व्याधि हो, उसको सूर्य देव के इस स्रोत का पाठ करना चाहिए। इससे उसे सभी रोग और व्याधियों से मुक्ति मिल जाती है। जिनके रोजगार और राज सेवा में परेशानी है तो सूर्य कवच उन्हें बहुत फायदा करेंगे। जिनको बहुत कुछ करने के बाद भी मान सम्मान नहीं मिलता तो उन्हें भी सूर्य कवच का पाठ पढ़ना चाहिए। जो इस स्रोत को पाठ को सुनता, पढ़ता या सुनाता है वह सुख समृद्धि को प्राप्त होता है। सूर्य कवच को धारण करते हैं तो उनके किसी भी तरह के आंतरिक बाह्य किसी भी प्रकार का कोई रोग दोष नहीं सताता। सूर्य कवच स्रोत का वाचन करने से जीवन में आ रही सभी बाधाएं दूर हो जाती है। आइए अब हम सूर्य चालीसा को हिंदी के अर्थ के साथ सुनते हैं। कनक बदन कुंडल मकर मुक्ता माला अंग, पद्मासन स्थित ध्याइए शंख चक्र के संग। अर्थात सूर्य देव का शरीर स्वर्ण रंग का है, वह कानों में मकर के कुंडल हैं और उनके गले में मोतियों की माला है। पद्मासन होकर शंख और चक्र के साथ सूर्य भगवान का ध्यान लगाना चाहिए। जय सविता जय जयति दिवाकर, सहस्त्रांशु सप्तांशु तिमिरहर, भानु पतंग मरीचि भास्कर, सविता हंस सुनूर विभाकर, विवस्वान आदित्य विकर्तन मार्तंड हरिरूप विरोचन, अंबरमणि खंग रवि कहलाते, वेद हिरण्यगर्भ कहे गाते, सहस्त्रांशु प्रधोतन कही कही मुनिगण होत प्रसन्न मोदलही। हे भगवान सूर्यदेव आपकी सदा ही जय हो, दिवाकर आपकी जय हो। सहस्रांशु सप्ताश तिमिरहर भानु पतंग मरीचि भास्कर सविता हंस विभाकर विवस्वान आदित्य विकर्तन मार्तंड विष्णु रूप विरोचन अंबर मणि खग रवि कहलाने वाले भगवान, जिन्हें वेदों में हिरण्यगर्भ कहा गया है, सहस्रांशु प्रधोतन देवताओं की रक्षा के लिए देव माता अदिति के तप से प्रसन्न होकर सूर्य देव उनके पुत्र के रूप में हजारवें हंस में प्रकट हुए थे, कहकर मुनिगण खुशी से झूम रहे हैं। अरुण सदृश सारथी मनोहर हाकत है साता चढ़ी रथ पर। मंडल की महिमा अति न्यारी, तेज रूप केरी बलिहारी। उच्च श्रवा सदृश है जोते, देखी पुरंदर लज्जित होते। मित्र मरीचि भानु अरुण भास्कर सविता सूर्य अर्क खग कलिकर। पूषा रवि आदित्य नाम ले हिरण्य गर्भाय नम कही के। द्वादश नाम प्रेम सो गावे, मस्तक बारह बार नवावे। चार पदार्थ जन सो पावे, दुख दारिद्र अधपुंज नसावे। अर्थात सूर्यदेव के सारथी अरुण हैं, जो रथ पर सवार होकर सात घोड़ों के रथ को हाँक रहे हैं। आपके मंडल की महिमा बहुत ही अलग है। सूर्यदेव आपके इस तेज रूप, आपके इस प्रकाश रूप हम न्योछावर हैं। आपके रथ में उच्च श्रवा घोड़ा, घोड़े की प्रजाति जिसका रंग सफेद होता है, जो उड़ते हैं, तेज गति से दौड़ते हैं। देवराज इंद्र के पास यह घोड़ा था। सागर मंथन के दौरान निकले चौदह रत्नों में से एक उच्च श्रवा घोड़ा भी था, जिसे देवराज इंद्र को दिया गया था, के समान घोड़े जुते हुए हैं, जिन्हें देखकर स्वयं इंद्र भी शर्माते हैं। मित्र मरीचि भानु अरुण भास्कर सविता सूर्य अर्क खग कलिकर पौष माह में रवि एवं आदित्य नाम लेकर और हिरण्य गर्भाय नाम कहकर बारह मासों में आपके इन नामों का प्रेम से गुणगान करके बारह बार नमन करने से चारों पदार्थ, अर्थ, बल, काम, मोक्ष की प्राप्ति होती है। दुख और दारिद्र्य और पाप नष्ट हो जाते हैं। नमस्कार को चमत्कार यह, विधि हरिहर को कृपा सार यह। सेवे भानु तुम ही मन लाई, अष्ट सिद्धि नवनिधि ते पाई। बारह नाम उच्चारण करते, सहस जनक के पातक टरते। उपाख्यान जो करते तव जन, रिपु सो जम लहते सोते ही छन। धत सुत जुत परिवार बढ़त हु, प्रबल मोह को फंद कटत हो। सूर्य नमस्कार का चमत्कार यह है कि यह भगवान सूर्यदेव की कृपा पाने का एक आसान तरीका है। जो भी मन लगाकर भगवान सूर्यदेव की पूजा करता है, सेवा करता है, स्तुति करता है, उसे आठों सिद्धियां, नौ निधियां सुलभ हो जाती है। सूर्यदेव के बारह नामों का उच्चारण करने से हजारों जन्मों के पाप धुल जाते हैं। जो जन पात की महिमा का गुणगान करते हैं, आप क्षण में ही उसके शत्रुओं से उसे छुटकारा दिला देते हैं। जो भी आपकी महिमा गाता है, धन संतान सहित परिवार में उसके समृद्धि बढ़ती है, बड़े से बड़े मोह के बंधन से वह छूट जाता है।
अर्क शीश को रक्षा करते, रवि ललाट पर नित्य बिहरते, सूर्य नेत्र पर नित्य विराजत, कर्ण देश पर दिन कर छाजत, भानु नासिका वासक हुनित, भास्कर करत सदा मुख को हित, होठ रहे परजन्य हमारे, रसना बीच तीक्ष्ण बस प्यारे, कंठ सुवर्ण रेत की शोभा, तिमग तेजस कांधे लोभा, पूषा बाहु मित्र पीटही पर, त्वष्टा वरुण रहत सु उष्ण कर, युगल हाथ पर रक्षा कारण, भानु भान उर शर्म सु उदरचन, बसत नाभि आदित्य मनोहर, कटि मह रहत मन मुद्र भर, जंघा गोपति सविता बासा, गुप्त दिवाकर करत हुलासा, विवस्वान पद की रखवारी, बाहर बसते नित तमहारी, सहस्त्राशु सर्वांग संहारे, रक्षा कवच विचित्र विचारे। भगवान श्री सूर्य देव अर्क के रूप में शीश की रक्षा करते हैं, अर्थात शीश पर विराजमान है तो मस्तक पर रवि नित्य विहार करते हैं। सूर्य रूप में वे आंखों में बसे हैं तो दिनकर रूप में कानों में, श्रवण इंद्रियों पर रहते हैं। भानु रूप में नासिका में वास करते हैं तो भास्कर रूप सदा चेहरे के लिए हितकर होता है। सूर्य देव होठों पर पर्जन्य यूं रसना यानी जीवा पर तीक्ष्ण अर्थात तीखे रूप में बसते हैं। कंठ पर सुवर्ण रेत की तरह शोभायमान है तो कंधों पर तेज धार हथियार के समान तिग्म तेजस रूप से, भुजाओं में पुषा तो पीठ पर मित्र रूप में, त्वष्टा वरुण के रूप में सदा गर्मी पैदा करते रहते हैं। युगल रूप में रक्षा कारणों से हाथों पर विराजमान है तो भानुमान के रूप में दृश्य में आनंद स्वरूप रहते हुए उदर में विचरण करते हैं। नाभि में मन का हरण करने वाले अर्थात मन को मोह लेने वाले मनोहर रूप में आदित्य बसते हैं तो वही कमर में मन मृदभर के रूप में रहते हैं। जांघों में गोपति सविता रूप में रहते हैं तो दिवाकर रूप में गुप्त इंद्रियों में, पैरों में रक्षक आप विवस्वान रूप में हैं। अंधेरे का नाश करने के लिए आप बाहर रहते हैं। सहस्त्राशु रूप में आप प्रकृति के हर अंग को संभालते हैं और आपका रक्षा कवच बड़ा ही पवित्र है। अस जो जन अपने मन माही, भय जग बीच करहु तेहि नाही। द्रदु कुष्ठ तेहि कबहु न व्यापे, जो जन याको मन मह जापे। अंधकार जग का जो हरता, नव प्रकाश से आनंद भरता। ग्रहगण ग्रसी न मिटावत जाही, कोटि बार में प्रणवो ताही। मंद सदृश सुत जग में राखे, धर्म राज सम अद्भुत बाके। धन्य धन्य तुम दिनमणि देवा, किया करत सुरमुनि नर सेवा। जो भी व्यक्ति भगवान सूर्य देव को अपने मन में रखता है अर्थात स्मरण करता है, उसे दुनिया में किसी प्रकार का कोई भय नहीं रहता। जो व्यक्ति सूर्य देव का जाप करता है उसे किसी भी प्रकार के चर्म रोग, कुष्ठ रोग नहीं सताता। सूर्यदेव पूरे संसार के अंधकार को मिटाकर उसमें अपने प्रकाश से आनंद भर देते हैं। सूर्यदेव मैं आपको कोटि कोटि प्रणाम करता हूँ, क्योंकि आपके प्रताप से अन्य ग्रहों के दोष भी दूर हो जाते हैं। सूर्यदेव के धर्मराज के समान पुत्र हैं भगवान शनिदेव, जो धर्मराज की तरह न्याय अधिकारी हैं। हे दिनमणि, आप धन्य हैं। देवता, ऋषि, मुनि सब आपकी सेवा करते हैं। भक्ति भाव युत पूर्ण नियम सो, दूर हटत सो भव के भ्रम सो। परम धन्य जो नर तनधारी, प्रसन्न जेहि परतम हारी। अरुण माघ मह सूर्य फाल्गुन, मधु वेदांग नाम हरि उदयन। भानु उदय बैसाख गिनावे, ज्येष्ठ इंद्र आषाढ़ रवि गावे। यम भादो आश्विन हिमरेता, कार्तिक होत दिवाकर नेता। अगहन मित्र विष्णु है पूसही, पूषही नाम रवि है मल मासही। जो नियम पूर्वक पूरे भक्ति भाव से सूर्यदेव की भक्ति करता है वह भव के भ्रम से दूर हो जाता है, अर्थात उसे मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। जो भी आपकी भक्ति करता है वह मनुष्य धन्य है, जिन पर आपकी कृपा होती है। आप उसके तमाम दुखों को, अंधकारों को दूर करके उसके जीवन में खुशियों का प्रकाश भर देते हैं। माघ माह में आप अरुण तो फाल्गुन में सूर्य, बसंत ऋतु में वेदांग तो उदकाल में आप रवि कहलाते हैं। बैसाख में उदयकाल के समय आप भानु तो ज्येष्ठ मास में इंद्र, वही आषाढ़ में रवि कहलाते हैं। भादवा मास में यम तो आश्विन मास में हिमरेता कहलाते हैं। कार्तिक मास में दिवाकर के नाम से आपकी पूजा होती है तो अगहन मास में भिन्न नामों से आप पूजे जाते हैं। पूस माह में विष्णु रूप में आपकी पूजा होती है। मल मास में पुरुषोत्तम भगवान के नाम से आपकी पूजा होती है। भानु चालीसा प्रेम युत गावई जन नर नित्य, सुख संपत्ति लही विविध होई सदा कृतकृत्य। जो भी व्यक्ति भानु चालीसा को प्रेम से प्रतिदिन गाता, सुनता या सुनाता है, अर्थात इसका पाठ करता है, उसे सुख समृद्धि मिलती है, साथ ही उसे हर कार्य में सफलता की प्राप्ति होती है।
सूरज भगवान की आरती। ओम जय सूरज देवा, स्वामी जय सूरज देवा। कश्यप अदिति दुलारे, कश्यप अदिति दुलारे, करो सुफल सेवा। ओम जय सूरज देवा। पुण्य बढ़ावन हारे, पावन सुखदाई स्वामी पावन सुखदाई। करत पाप को नाशा, करत पाप को नाशा, देखत भई जाई। ओम जय सूरज देवा। भक्त जनों के प्यारे, मेटत अंधियारा स्वामी मेटत अंधियारा।
प्रातः पावनकारी प्रातः पावनकारी फैला उजियारा। ओम जय सूरज देवा। लाल पुष्प करे सोहे रक्तांबर साजे स्वामी रक्तांबर साजे। आभूषण सुखकारी आभूषण सुखकारी अस्त्रन संग साजे। ओम जय सूरज देवा। लाल पुष्प करे सोहे रक्तांबर साजे स्वामी रक्तांबर साजे। आभूषण सुखकारी आभूषण सुखकारी अस्त्रन संग साजे। ओम जय सूरज देवा। अश्व साथ रथ आगे मंगल शुभकारी स्वामी मंगल शुभकारी। फिरे मरुत गति आगे फिरे मरुत गति आगे सुंदर मनहारी। ओम जय सूरज देवा। रोग शोक सब नाशे लीजे अपनाई स्वामी लीजे अपनाई। व्याधि रहे न कोई व्याधि रहे न कोई जय दिन पति साई। ओम जय सूरज देवा। ज्ञान भक्ति मोहि दीजे सेवक निज जानी स्वामी सेवक निज जानी। कृपा दृष्टि बरसाई कृपा दृष्टि बरसाई वर दो वरदानी। ओम जय सूरज देवा। जन्म चराचर सारे प्रभु तुमसे पाई स्वामी प्रभु तुमसे पाई। पालन पोषण सबका पालन पोषण सबका तुम्ही करत साई। ओम जय सूरज देवा। श्री भास्कर जी की आरती जो कोई जन गावे स्वामी जो कोई जन गाए। सूरज आनंद कहे सो सूरज आनंद कहे सो भोग मोक्ष पावे। ओम जय सूरज देवा।